Hi everyone, this is Avinash from AERONS India. आज हम आपको बताने वाले हैं डिजिटल मिक्सर DM20 को ऑपरेशन कैसे करें। तो पहले चलते हैं उसका इंट्रोडक्शन के बारे में। ये है उसका पावर प्लग, ये है 2 मॉनिटर जैक और ये है 8 आउटपुट। और यहाँ पर है आपको मिलेगा 12 माइक इनपुट से 8 माइक इनपुट है जो वो है XLR Jack है और 4 जो है वो कॉम्बी जैक है। और यहाँ पर आपको स्टेरियो इनपुट के लिए 4 स्टेरियो प्लग मिलेगा और ये एक है हेडफोन प्लग और ये है उसका हेडफोन का वॉल्यूम कंट्रोलर। और यहाँ पर आपको AES EBU output मिल जाएगा। और यहाँ पर है SPDIF और SPDIF input और SPDIF output और यहाँ पर है 2 USB slot. ये है इसका 7 इंच टच स्क्रीन डिस्प्ले जो आप उसको प्रेस करके ऐसे निकाल सकते हैं और उसका जो सपोर्टर है उसको प्रेस करके ऐसे उसको भी नीचे ले सकते हैं। तो मैं ऐसे ले आता हूँ। ये है उसका पावर ऑन ऑफ बटन, ये है सेटअप बटन, ये कॉपी और ये पेस्ट बटन और ये है बैक बटन और ये play plus button for USB के लिए। और ये है यूनिवर्सल एनकोडर जो आपको उसका पैरामीटर कंट्रोल करने के लिए काम आएगा। और ये है 1 to 8 input के लिए चैनल के लिए बटन और ये है इनपुट 9 to 20 channel के लिए बटन और ये बस 1 to 8 के लिए बटन और ये है सेंड बटन। और ये हर चैनल में 3 बटन है, जैसे कि म्यूट और ये है सोलो और ये है सिलेक्ट बटन। और यहाँ पर आपको 8 लेवल मीटर मिल जाएगा और यहाँ पर आपको 16 लेवल मीटर फॉर आउटपुट के लिए मॉनिटर के लिए मिल जाएगा। तो और ये आपको यहाँ पर है 8 मोटराइज्ड फेडर फॉर चैनल और एक मोटराइज्ड फॉर मास्टर के लिए। मिक्सर डेस्क को ऑन करने के लिए ये पावर बटन को आपको 3 सेकंड के लिए प्रेस करके रखना पड़ेगा। उसके बाद ऐसा आ जाएगा। ये थोड़ा टाइम जनरली लेता है पूरा सिस्टम को इंटरफेस के आने के लिए। अभी आ गया है सिस्टम इंटरफेस के। तो उसको जो हमारा पावर बटन को और एक बार जब भी आपको जरूरत हो उसको स्क्रीन को लॉक करने के लिए पूरा सिस्टम को एक बार दबाने से पूरा लॉक हो जाता है और एक बार फिर से प्रेस करने से फिर अनलॉक हो जाता है। और वैसे ही आपको सिस्टम को ऑफ करने के लिए फिर से 3 सेकेंड प्रेस करके रखना पड़ता है। अभी सिस्टम ऑफ हो गया है। अभी चलते हैं कि चैनल वाइज हम कैसे कंट्रोल करें और कैसे उसका फंक्शन है वो देखते हैं। हमारा जो माइक चैनल है वो जनरली इनपुट जो माइक चैनल है वो उसको 5 सेगमेंट में डिवाइड किया गया है। जैसे कि ये पहले आ गया, आपको सिलेक्ट करना है तो आप इसे टच करके भी कर सकते हैं, वरना ऐसे उसका सिलेक्ट बटन दबाकर भी जो भी चैनल को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं ऐसे किया, ये है पहला सेगमेंट जो है इंसर्ट का सेगमेंट। आप उसको टच करने से ये आ जाएगा आपका 48 वोल्ट फैंट। जो आप कंडेंसर माइक यूज कर रहे हैं तो 48 वोल्ट फैंटम को आप ऑन कर सकते हैं। और ये है उसका क्विक स्विच बटन, जैसे कि चैनल 1 से चैनल 2 को वही पेज में आप जा सकते हैं। तो मैं चैनल 1 पे आ जाता हूँ। और ये हो गया उसका गेन बटन। गेन आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और उसके बाद आ गया ये डिले बटन। डिले आप उसको डिले को आप यूज कर सकते हैं, जैसे कि डिले को यूज करना है तो इंसर्ट करना पड़ेगा और अपने हिसाब से आप अपने एनकोडर को घुमा के या इसे टच के यूज करके आप डिले सेटिंग कर सकते हैं, गेन सेटिंग कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। उसके बाद आ गया HPF high pass filter. इसको भी आप ऐसे इंसर्ट करके कर सकते हैं और ऐसे टच करके भी कर सकते हैं, जो 400 तक का HPF है। तो ये आ गया हमारा 8 जो है हमारा इफेक्ट, वो आ गया 8 इफेक्ट। आप जिसी में एक चैनल में जो भी इफेक्ट आप यूज कर सकते हैं।
Hello hello hello, mic check 1 2 3, hello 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 hello, mic check 1 2 3, hello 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 hello, mic check 1 2 3, hello
तो अभी हम इंसर्ट करेंगे रिवर्ब।
hello hello hello
अब देखिए अभी इंसर्ट हो गया है हमारा रिवर्ब इफेक्ट। ऐसे डिले को भी करने के लिए hello
hello
hello.
hello.
तो ये हो गया हमारा इफेक्ट इंसर्शन। तो अभी चलते हैं दूसरे सेगमेंट के बारे में। दूसरे आ जाता है इक्वलाइजर। आप इक्वलाइजर जैसे 4 पैरामीट्रिक EQ है, आप उसको टच करके भी कंट्रोल कर सकते हैं या पैरामीट्रिक नॉब यूज करके भी कंट्रोल कर सकते हैं। यह है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी को आप जहां पर सेट कर सकते हैं, और उसका गेन, और ये है उसका बैंडविड्थ, और ये है बाईपास, जैसे कि बाईपास मतलब आपका जो इक्वलाइजर है काम नहीं आएगा। और ये है फ्लैट, जो फ्लैट को आप दबा देंगे, प्रेस करेंगे तो वो जैसे ही है वैसे चला आएगा, पहले से जैसा था वही चला आएगा। तो ये है आप लाइब्रेरी, मतलब आप जो भी इक्वलाइजर सेट किए हैं एक चैनल के लिए, आप उसको सेव करके भी रख सकते हैं। सेव करने के लिए आपको ये सेव बटन को दबाना पड़ेगा और उसका नाम देना पड़ेगा और उसके बाद आपको कंफर्म करना पड़ेगा। तो ये हो गया। और ये है बैंड अप और बैंड डाउन बटन, जैसे कि मतलब जो पहले बैंड में चला जाएगा बैंड अप बटन को आप दबाएंगे तो उसके बाद बैंड डाउन को दबाएंगे तो जो निचले चैनल पे एक चैनल पे चला जाएगा, और बैंड अप दबाएंगे तो चार चैनल पे चला जाएगा। और ये है लो सेल्फ। लो सेल्फ आपको लो सेल्फ को पूरा आप कंट्रोल कर सकते हैं। और ये है हाई सेल्फ। तो ये था इक्वलाइजर सेक्शन। उसके बाद चलते हैं हमारा डायनामिक सेक्शन। डायनामिक सेक्शन हो गया हमारा। यहाँ पर है आपके लिए नॉइज गेट और ये है हमारा कंप्रेसर। तो नॉइज गेट के लिए आप अपने हिसाब से अपना गेट सिलेक्शन करके रख सकते हैं। यह है उसका थ्रेशोल्ड पॉइंट सेट करने के लिए, और ये है अटैक टाइम, ये रिलीज टाइम, और ये है होल्ड, और ये है डेप्थ के लिए। तो आप ऐसे सेट कर सकते हैं। आपको इंसर्ट करने के लिए ऐसे इंसर्ट को दबाना पड़ेगा। उसके बाद आता है कंप्रेसर। कंप्रेसर को भी वैसे आप सेट कर सकते हैं। यह है उसका थ्रेशोल्ड पॉइंट सेट करने के लिए, और ये है अटैक पॉइंट सेट करने के लिए, अटैक टाइम, और ये है रिलीज के लिए, और ये है उसका गेन, और ये है उसका रेशियो। तो आप उसको भी इंसर्ट करने के लिए इसे इंसर्ट की प्रेस कर सकते हैं। तो चलते हैं अभी हमारा चौथा सेक्शन जो है बस सेक्शन। बस सेक्शन से आप क्या करते हैं, मतलब जो पहले चैनल के या जो भी चैनल आप यूज कर रहे हैं उस चैनल का सिग्नल को आप जो हमारा 8 बस है इस बस में आपको सेंड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी चैनल 1 का सिग्नल को बस 1 और बस 2 पे सेंड किया है, और चाहे तो एवरी बस में सेंड कर सकता हूँ। तो ये हो गया। आप ऐसे बस सिलेक्शन को चूज करके ऐसे कर सकते हैं, वरना आप सेंड की को प्रेस करके म्यूट बटन दबाएंगे तो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं सब बस को। जो भी चैनल का म्यूट बटन प्रेस करेंगे उसका आप मतलब इसी बस को आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद आता है सोलो की। जो सोलो की को जनरली क्या होता है, सोलो की को आप दबाने से वो 0 dB पे आ जाता है। जैसे कि फेडर आपका जहां पर भी हो, इस सेंड करने टाइम पर आप सोलो की दबाते हैं तो वो 0 पर आ जाता है, 0 dB पर आ जाता है। तो ये था हमारा बस सेक्शन और ये है channel output section. Channel output में आप उसका पैनिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि अभी 50-50 है, मतलब लेफ्ट में कितना आएगा और राइट चैनल में कितना पोर्शन जाएगा, आप उसको चूज कर सकते हैं। उसके बाद आता है उसका ये फेडर को आप इसी से भी कंट्रोल कर सकते हैं, टच से भी हो गया। तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, ये चैनल को नेमिंग भी कर सकते हैं। जैसे कि आ गया चैनल 1, तो मैं इसको अपने सिंगर के नाम हिसाब से या जो भी इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहा हूँ वो भी यूज कर सकता हूँ। जैसे कि समझ लीजिए मैं भी यहाँ पर लिखना चाहता हूँ पैड, पैड सिलेक्शन कर लिया और जो भी आप हिसाब से अपने हिसाब से कलर चूज कर सकते हैं। जैसे मैंने ये किया, ओके, यही पैड ऐसे सिलेक्शन मतलब आप लिख के भी यूज कर सकते हैं। तो ये था हमारा जो चैनल एक के लिए और जो भी मोनो चैनल है उसको कैसे कंट्रोल करते हैं इस हिसाब से। Thanks for watching. Like us, share us. If you any query, comment below. Stay tuned for more videos.